Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे आकलन कार्यपत्रक 10 कक्षा नाइन्थ के लिए है, विषय सामाजिक विज्ञान। और ये जो वर्कशीट है आपकी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है स्टूडेंट्स उसमें आपको टेन एम सी क्यूज़ क्वेश्चंस दिए गए हैं। सो वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए, पहला क्वेश्चन दिया गया है, फ्रांसीसी समाज में निम्नलिखित में से कौन सा एस्टेट का मिलान सही है? ठीक है, प्रथम एस्टेट पादरी वर्ग, बी द्वितीय एस्टेट पादरी वर्ग, सी तृतीय एस्टेट पादरी वर्ग और डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा ए, प्रथम एस्टेट जो है पादरी वर्ग, ये बिल्कुल मिलान सही है। प्रथम एस्टेट को पादरी वर्ग कहा जाता था। सेकंड है, किस किताब में रूसो ने एक व्यक्ति एक वोट के विचार का जिक्र किया है? तो उनके जो है कौन सी किताब है? द सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, French Revolution, the Spirit of the Laws, the true treatise of government. ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर है option A, the social contract में रूसो ने एक व्यक्ति एक वोट के बारे में जिक्र किया है। क्वेश्चन नंबर थ्री, फ्रांस में बिना घुटने वाले पुरुषों द्वारा पहनी गई लाल टोपी किसका प्रतीक है? समानता का, बिरादरी का, स्वतंत्रता का या भाईचारे का? तो ये किसका प्रतीक है? ये स्वतंत्रता का प्रतीक था, बिना घुटने वाले पुरुषों द्वारा पहनी गई लाल टोपी। नेक्स्ट देखिए नंबर चार, निम्नलिखित में से किसने दैवी और निरंकुश अधिकार के सिद्धांत का खंडन किया? ऑप्शन ए जॉन लॉक है, बी रूसो है, मॉन्टेस्क्यू और वोल्टेयर। ठीक है, तो इसमें सही आंसर जो हो जाएगा वो आपका रहेगा जॉन लॉक। इन्होंने दैवी और निरंकुश अधिकार के सिद्धांत का खंडन किया। ठीक है, फोर्थ का ए आंसर जो है आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पहले का आंसर आपका ए है, दूसरे का ए है, तीसरे का सी है और फोर्थ का आंसर आपका ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव दिया गया है, फ्रांसीसी क्रांति के दौरान फ्रांस के राष्ट्रीय रंग निम्नलिखित में से कौन से थे? नीला, पीला, हरा, लाल, नीला, हरा। सी दिया गया है नीला, सफ़ेद, लाल और डी दिया गया है पीला, सफ़ेद, पीला, लाल, सफ़ेद। ये आपको ऑप्शन दिए गए हैं। तो सही आंसर क्या रहेगा इसमें? सही आंसर रहेगा नीला, सफ़ेद और लाल। सबसे अंदर जो है नीला था, उसके बाद सफ़ेद था और लास्ट में जो है क्या था? लाल था। ठीक है, तो ये जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फ्रांस का देशभक्ति गीत मार्शिले की रचयिता कौन है? Option A Rabindranath Tagore, B Rouget de Lisle and C है इरविंग बर्लिन एंड डी है जेम्स थॉमस। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें?
रॉजेट दी लाइल जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, B will be the right answer. Next question number seven है, जैकोबिन क्लब के सदस्य कौन थे? ऑप्शन ए है पेस्ट्री बनाने वाले, बी है घड़ी साज, सी छपाई करने वाले और डी है उपरोक्त सभी। तो जैकोबिन जो क्लब था उसमें सभी तबके के लोगों को शामिल किया गया था। ठीक है, तो इसमें क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर एट है, त्रिकोणीय दास व्यापार में निम्नलिखित में से कौन कौन शामिल थे? तो जो है इसमें कौन कौन शामिल थे? अमेरिका, अफ्रीका और यूरोप था। Europe, America, Australia, Europe, Asia, Africa या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, अफ्रीका जो है अमेरिका, अफ्रीका और यूरोप जो है इसमें शामिल थी। ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आप इसके आंसर कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है। नाइन और टेन इसमें दो वक्तव्य दिए गए हैं जिनमें कथन और कारण को निरूपित किया गया है। इनको ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प के सामने पेन या पेंसिल को काला करना है। तो ऑप्शन ए कब होगा? अगर ए और आर दोनों सही हैं, कारण ए की सही व्याख्या करता है। बी कथन और कारण दोनों सही है लेकिन वो उसकी सही व्याख्या नहीं करता। सी है कथन ए सही है जबकि कारण आर गलत है, और डी रहेगा कारण ए गलत है, कथन गलत है जबकि कारण सही है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, कथन दिया गया है फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांसीसी समाज जो है वो क्या था? वर्ग विहीन था। तो इसमें ये बिल्कुल ही गलत है, हमारा यहाँ पे कथन एक गलत है। ठीक है, वर्गविहीन नहीं था, अलग अलग वर्गों में उसको बांटा गया था। तो जिसके अंदर कारण दिया गया है फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांस में राजतंत्र था, तो ये ठीक है। तो देखिए कथन ए जो है गलत है, कारण आर सही है, ये हमारा डी जो है आंसर हो जाएगा। इसमें क्या आंसर रहेगा? डी आंसर हो जाएगा। क्लियर है, नाइन्थ का डी रहेगा। नंबर टेन है, जैकोबिन क्लब के सदस्यों को सौंक जो है सौंकुलात कहा जाता था। बिल्कुल ठीक है, उनको सौंकुलात कहा जाता था। और जैकोबिन क्लब के सदस्य बिना घुटनों वाली पैंट पहनते थे। ठीक है, तो जो जैकोबिन क्लब के सदस्य थे वो क्या पहनते थे? बिना घुटनों वाली पैंट पहनते थे, जो अमीर लोग थे उनका विरोध करने के लिए, और इसीलिए उनको संकुलांत कहा जाता था। तो ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों ठीक हैं और उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है। A will be the right answer. Clear? तो ये थी आपकी आज की एसएसटी की वर्कशीट। आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। Take care.